मैं विशाल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं कंपेयर करूंगा science class 9 के लिए s chand Chemistry को और pradeep Chemistry को। दोनों बुक्स की मार्केट में डिमांड है और दोनों बुक्स एक दूसरे की डायरेक्ट कंपटीटर हैं, इसलिए बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि उनके लिए इन दोनों में से कौन सी बुक बेस्ट होगी। आज मैं आपको s chand Chemistry और pradeep Chemistry इन दोनों बुक्स का डिटेल में कंपैरिजन करके बताऊंगा, कहां पर pradeep ज़्यादा अच्छी है और कहां पर s chand ज़्यादा अच्छी है। s chand के क्या पॉजिटिव पॉइंट हैं और क्या नेगेटिव पॉइंट हैं, pradeep के क्या पॉजिटिव पॉइंट हैं और क्या नेगेटिव पॉइंट हैं। और अगर आपने इस कंपैरिजन को ध्यान से समझा तो अगले पाँच मिनट के बाद आप आसानी से डिसाइड कर पाएंगे कौन सी बुक आपके लिए ज़्यादा अच्छी है और क्यों। सबसे पहले देखते हैं कि कंसेप्ट किस बुक में ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन किए गए हैं। अगर मैं कंसेप्ट की बात करूं तो कंसेप्ट दोनों ही बुक्स में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए गए हैं, लेकिन दोनों बुक्स में एक डिफरेंस है। s chand में कंसेप्ट को एक्सप्लेन करने के बाद जो नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स दी गई हैं वो ज़्यादा दी गई हैं और साथ में इन एग्जाम्पल्स को इलेबोरेट भी ज़्यादा किया गया है। अब कितनी ज़्यादा दी गई हैं तो मैं आपको बताऊं, जिस टॉपिक में pradeep में हमें दो एग्जाम्पल्स दी गई हैं, s chand में तीन एग्जाम्पल्स दी गई हैं। जहां पर pradeep में तीन एग्जाम्पल्स दी गई हैं, s chand में चार एग्जाम्पल्स दी गई हैं। बीच में कोई कोई टॉपिक ऐसा भी है जहां पर दोनों की एग्जाम्पल्स बराबर हैं, लेकिन अगर हम ओवरऑल बात करें तो number of examples s chand में ज़्यादा हैं और उन एग्जाम्पल्स को इलेबोरेट भी s chand में ज़्यादा किया गया है। कंसेप्ट एक्सप्लेन करने के लिए और कंसेप्ट से रिलेटेड एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए s chand में नंबर ऑफ पिक्चर्स या फोटोग्राफ कह लो s chand में ज़्यादा हैं। तो थ्योरी के एरिया में s chand ज़्यादा अच्छा है। लेकिन मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर दूँ, pradeep भी बहुत अच्छा है, लेकिन कंपैरिजन में देखें तो s chand थोड़े से मार्जिन से आगे निकल जाता है। सेकंड पॉइंट है स्पेसिफिक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। अभी मैंने आपसे कहा कि s chand में नंबर ऑफ एग्जांपल्स ज़्यादा हैं और वो इलेबोरेट भी ज़्यादा की गई हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि s chand बुक में pradeep बुक सारी है प्लस कुछ एक्स्ट्रा है। मैंने दोनों बुक्स को रीड किया है, इसलिए अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो आपको सभी नहीं बताएंगे। कुछ एग्जाम्पल्स या ऐसा कह लो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको प्रदीप बुक्स में मिलेगी जो आपको s chand में नहीं मिलेगी, और कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी है जो आपको s chand में मिलेगी और प्रदीप में नहीं मिलेगी। मेरे ऐसा कहने से कुछ स्टूडेंट्स फिर से कंफ्यूज हो जाएंगे कि बेस्ट बुक कौन सी है, लेकिन जो रियलिटी है मुझे वैसे ही बतानी पड़ेगी। जो प्रदीप बुक्स पढ़ेंगे उनके पास कुछ ऐसा नॉलेज रहेगा जो s chand वालों के पास नहीं होगा, और जो s chand पढ़ेंगे उनके पास भी कुछ ऐसा नॉलेज रहेगा जो प्रदीप वालों के पास नहीं होगा। लेकिन board examination point of view से अगर हम देखें तो सारी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन दोनों बुक्स के बीच में है। जो इन्फॉर्मेशन हमें एक्स्ट्रा चाहिए या ऐसा कह लो किसी एक कंसेप्ट का अपने सराउंडिंग के साथ रिलेट करने के लिए जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए, वो वाली कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऐसी है जो सिर्फ प्रदीप बुक्स में है, और कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी है जो सिर्फ s chand में है। अब मैं क्वांटिटी ऑफ इंफॉर्मेशन की बात करूं तो ऐसी इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है जो s chand में है और प्रदीप में नहीं है। तो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के फील्ड में भी क्लियरली विनर s chand है। थर्ड पॉइंट है NCERT text book questions. चाहे आप प्रदीप बुक्स रीड करें या s chand रीड करें, NCERT text book questions दोनों बुक्स में दिए गए हैं और दोनों में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए गए हैं। आप दोनों से सेटिस्फाइड रहोगे। फोर्थ पॉइंट है NCERT exemplar questions. Pradeep books में NCERT exemplar का एक सेपरेट से फोल्डर दिया रहता है। उस फोल्डर में NCERT exemplar के हर एक क्वेश्चन को इंक्लूड किया जाता है, लेकिन ऐसा कोई फोल्डर s chand में आपको नहीं मिलेगा। मैंने जब pradeep chemistry का रिव्यू किया था तो उसमें मैंने एग्जाम्पलर फोल्डर को दिखाया था। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप उस रिव्यू को देख सकते हैं। मैं इस वीडियो के एंड में pradeep chemistry बुक रिव्यू वाली वीडियो दे दूंगा, आप देख लीजिए। यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि s chand reference book Pradeep के कंपैरिजन में कॉस्टली होती है और आपको एग्जाम्पलर भी सेपरेट परचेज करने पड़ेंगे अगर आप s chand रीड करते हैं तो। तो यहाँ पर क्लियरली प्रदीप विनर है। अब प्रदीप और s chand में कंटेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं कि दोनों बुक्स में कंटेंट अरेंज किस तरह से किया गया है। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो प्रदीप और s chand दोनों बुक्स में कंटेंट ऑर्गेनाइजेशन में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। प्रदीप बुक्स में कंटेंट को कहानी की फॉर्म में दिया गया है, ज़रा ध्यान से समझना। मान लेते हैं एक टॉपिक है और उस टॉपिक के चार सब टॉपिक हैं, तो प्रदीप बुक्स में कैसे अरेंज किया गया है समझिए। एक टॉपिक और इसका पहला सब टॉपिक, पहले सब टॉपिक के बाद इस सब टॉपिक से रिलेटेड जो टॉपिक है वो दिया गया है, फिर दूसरा सब टॉपिक, फिर दूसरे सब टॉपिक से रिलेटेड जो टॉपिक होगा वो दिया गया है। इसी तरह से चारों सब टॉपिक में किया गया है। इसका एडवांटेज भी है और डिसएडवांटेज भी है। डिसएडवांटेज ये है कि हमारा मेन टॉपिक काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाता है, और एडवांटेज ये है कि जिन स्टूडेंट्स को स्टोरी फॉर्म में पढ़ना ज़्यादा अच्छा लगता है वो इसे इंजॉय करते हैं, जबकि s chand में कंटेंट को टॉपिक वाइज दिया गया है। जो मैंने एग्जाम्पल ली थी, इसी एग्जाम्पल को देखते हैं s chand में कैसे बताया गया है। एक टॉपिक है, पहला सब टॉपिक दिया गया है, फिर दूसरा सब टॉपिक दिया गया है, फिर तीसरा सब टॉपिक दिया गया है और फिर चौथा सब टॉपिक दिया गया है। और इन सब टॉपिक से रिलेटेड जो टॉपिक थे उनको एक अलग टॉपिक बनाकर इसी टॉपिक के बाद में रखा गया है। मैंने आपको दोनों बुक से रिलेटेड कंप्लीट और डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। मुझे लगता है अब आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कौन सी बुक आपके लिए ज़्यादा अच्छी है और क्यों अच्छी है।